आज से लगबग देर सो साल पहले जब टेलीफोन का आविशकार हुआ तो शायद ही उसके इन्वेंटर ने भी सोचा होगा कि ये टेलीफोन आज के स्मार्टफोन की शकल ले लेगा और ये स्मार्टफोन इतने ज्यादा आदूनिक हो जाएंगे कि इनसानों का नकेवल इसके ये सिंसाले आईफोन का रिंटोंग आईफोन का रिंटोंग कभी सुनाएं तुम एंडूड यूजर वालोंने अच्छा पर क्या सच में स्मार्टफोन हमारे भले के लिए है या फिर ये स्मार्टफोन इंडस्ट्री हमसे बहुत कुछ छुपा रही है तो अगर आप जानना चाहते हैं स्मार्टफोन इंडस्ट्री के डार्क सीक्रेट तो वीडियो को अन तक जरूर देखिएगा आपको लास्ट याद है कि आपने पुराना स्मार्टफोन बदल कर नया कब लिया था एक साल, दो या बहुत से बहुत तीन साल पहले तो एक सर्वे के हिसाब से 42.6% स्मार्टफोन यूजर ने अपने स्मार्टफोन को 2-3 साल के अंदर और 28.7% यूजर ने एक से दो साल के अंदर चेंज कर दिया पर इसका ये मतलब नहीं है कि स्मार्टफोन इससे ज्यादा चल नहीं सकते क्यूंकि अगर इसे आप पुराने टेलिफोन से कंपेर करें तो कुछ तो 20 साल पुराने टेलिफोन यहां तक कि 10-15 साल पुराने मुबाइल फोन भी आपको working conditions में मिल जाएंगे तो फिर आज के टाइम पर तो हमारे पास raw materials टेकनीक दोनों ही पहले के मुकाबले ज्यादा advance है कि हम good quality smartphone devices बना सकें तो फिर भी क्यों आज के smartphone इतना कम चलते हैं और आप क्या सोच सकते हैं इसके पीछे की वजह क्या है और अगर आप सोच रहे हैं कि कोई नया smartphone खरीदेगा ही क्यों जब तक पुराना खराब नहीं होगा तो आप बिल्कुल सही सोच रहे हैं आज कल की बड़ी बड़ी smartphone industry तो यही strategy अपना रही है किसी भी तरह से अपने sales को बढ़ाने की तो इसका ये मतलब है कि companies planning के तहट जान बूच कर अपने product की quality और durability को इतना कम कर रही हैं ताकि हो अपना business बढ़ा सकें और ज्यादा तर smartphone companies ये strategies अपनाती हैं ताकि वो consumer को नया phone खरीदने पर मजबूर कर सकें एक survey के हिसाब से क्यों लोगों ने अपना पुराना phone इस्तिमाल करना बन कर दिया और इस survey से पता लगा कि 40% smartphone user ने software issues और 38% लोगों ने अपना smartphone battery issue के वज़े से use करना बन कर दिया तो ज्यादा तर smartphone companies चार strategy अपनाती हैं ताकि वो users को नया smartphone खरीदने के लिए मजबूर कर सकें नमबर वन strategy है जान बूच कर phones को slow down करना आप लोग अक्सर ये software update का pop-up अपने phone में जरूर देखते होंगे company ये update इसलिए देती है कि आपका phone पहले से बहतर हो जाए पर smartphone companies इन update की आड़ में जान बूच कर आपके phones को slow down कर रही है इसी वज़ा से CNET की एक report के हिसाब से Italy में Apple और Samsung दोनों को 5-5 million dollar का fine लगाया गया क्योंकि वो जान बूच कर उन्होंने ऐसे software update लाँच किये जिससे consumer का phone slow perform करने लगा smartphone industry की दूसरी strategy है phones के old model को neglect करना अक्सर smartphone companies security patches phone में update करती रहती है ताकि आपका smartphone cyber attack और latest virus और malware से बच सके पर अक्सर company जान बूच कर ये security patches पुराने phone के models में launch नहीं करती जिससे पुराने phone में ये security threat का risk बढ़ जाता है और अक्सर ये problem आपको android phone में देखने को मिल जाएगी third strategy है unique designing company smartphone को इस हिसाब से resign करती है ताकि उनका repair करना काफी मुश्किल हो जाए और अगर mobile phone repair हो भी सकते हो तो companies उनके genuine parts को available ही नहीं कराती ताकि मजबूरी में customer को नया phone खरीदना पड़े fourth strategy है जल्दी जल्दी smartphone launch करना शायद वो दिन जा चुके हैं जब company साल में सिर्फ एक ही phone launch करती थी पर इस time पर 3 या 4 महीने के अंदर ही smartphone company कोई न कोई phone launch कर देती है जिससे जो phone consumer ने 6 महीने पहले ही लिये थे वो भी बहुत जल्दी outdated लगने लगते जिसके वजह से कभी कबार consumers साल भर के अंदर ही अपना phone यूज करना बन कर देते हैं और भले ही सारी companies profit कमाने के hold में consumer को चील की तरह नोचने में लगी हो पर इसका side effect सिर्फ smartphone user को नहीं बलकि society और environment को भी भगना पढ़ रहा है क्योंकि the guardians के एक article के हसाब से जो कोबाल्ट smartphone की lithium battery में इस्किमाल होता है उसकी mining में 7 साल के बच्चों को लगाया गया है जो की एक बढ़ती सीवर child labor की problem है जो की ना केवल society के लिए बलकि mining worker की condition दोनों के लिए अच्छे नहीं है अपनी revenue increase करने में लगी ये smartphone company जाने अन जाने में environment को बहुत लंबी चोट पहुचा रही है पुराने smartphone से बढ़ते e-waste दुनिया भर के लिए एक बड़ी समस्या बन रहा है एक article के हिसाब से सिर्फ पुराने smartphone ही global e-waste को 12% contribute करता है और सिर्फ इस साल में ही तकरीबन 5.3 billion mobile phone फेक दिये जाएंगे जो की एक बहुत बड़ा number है e-waste का और यही नहीं बलकि smartphone की बगती demand इनमें यूज होने वाले 60 तरह के different metal, soil और water दोनों की contamination करते हैं और सवाल यह उठता है कि smart phones और technology क्या सच में हमारे इर्दगिर्द environment और nature से ज्यादा जरूर है और क्या आगे आने वाले time में इस तेजी से हो रहे technological change की कीमत चुकानी पड़ेगी comment section में अपनी राय जरूर दीजेगा और अगली वीडियो आप किस topic पर देखना चाहते हैं comment करके अपनी कीमती सुजाओ जरूर दीजे और वीडियो को like और subscribe करना बिल्कुल न भूले